तो आइए आज हम लोग शुरू करते हैं टेंथ क्लास का अंग्रेजी का बुक मतलब किताब। हम आज चैप्टर वन शुरू करेंगे प्रोज सेक्शन का। अब प्रोज सेक्शन का अर्थ क्या होता है पहले इसको जान लीजिए। प्रोज सेक्शन का अर्थ होता है गद्य खंड। कौन खंड? गद्य खंड। और एक होता है पोएट्री सेक्शन जिसको कहते हैं पदखंड। प्रोज सेक्शन का अर्थ होता है कहानी यानी कि गद्यखंड, और पोएट्री सेक्शन का अर्थ होता है कविता यानी कि पदखंड। पूरे अंग्रेजी में आठ कविता है और आठ कहानी है। तो हम प्रत्येक महीने में एक कहानी वाला चैप्टर और एक कविता वाला चैप्टर साथ ही साथ समाप्त करेंगे। तो आज हमारा चैप्टर वन का क्लास है, सब्जेक्ट इंग्लिश है और हमारे चैप्टर का नाम है the pace for living. The pace for living इसको हिंदी में कहते हैं जीने की रफ्तार। जीने की रफ्तार मतलब लिविंग मतलब होता है जीना और पेस मतलब होता है रफ्तार। रफ्तार मतलब क्या होता है? स्पीड। यानी हमारे जीवन जीने का आज रफ्तार क्या है, स्पीड क्या है। इस पाठ को लिखने वाले राइटर का नाम है R C Hutchinson. R C Hutchinson क्या नाम है जी उनका? R C Hutchinson, जिनको आप नीचे दिए गए फिगर में देख सकते हैं। ये हैं R.C. Hutchinson जिन्होंने इस पाठ को लिखा है और इस पाठ का नाम है जीने की रफ्तार यानी कि the pace for living. The pace for living. ठीक है, इन्हें आप लोग देख पा रहे होंगे। ये है मिस्टर R.C. Hutchinson. तो आपसे ये पूछा जाए कि इंग्लिश के किताब में कितनी कहानियां हैं तो आप कहेंगे टोटल आठ।
कुल कितनी कविताएं हैं? तो आप कहेंगे कुल आठ। फिर आपसे ये पूछा जाए पहले चैप्टर का नाम क्या है प्रोज सेक्शन का, तो आप कहेंगे the pace for living, the pace for living. आपसे पूछा जाए इसका हिंदी क्या होगा, तो आप कहेंगे जीने की रफ्तार। इस पाठ के लेखक का नाम क्या है, तो आप कहेंगे R C Hutchinson, R C Hutchinson. सबसे पहले हम इनके बारे में पढ़ते हैं, यानी कि आरसी हचिनसन के इंट्रोडक्शन, मतलब ये कौन थे, इनके जन्म, मृत्यु, ठीक है ना, इनके बारे में पहले दिया है, उसको हम लोग आज पढ़ेंगे और उसके बाद से कहानी क्या है उसकी तरफ बढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। R C Hutchinson a British novelist, मतलब आरसी हचिनसन जो थे वो क्या थे? ए मतलब एक, ब्रिटिश, ब्रिटिश मतलब होता है अंग्रेज, मतलब ये इंग्लैंड के रहने वाले थे। कहाँ के रहने वाले थे जी? इंग्लैंड के, क्योंकि इंग्लैंड वालों को अंग्रेजी में ब्रिटिश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ब्रिटिश। नोवेलिस्ट मतलब होता है उपन्यासकार। नोवेलिस्ट मतलब क्या होता है बाबू? उपन्यासकार। अब उपन्यासकार का अर्थ क्या होता है? जैसे जो लोग बड़ी-बड़ी कहानियों को लिखते हैं, मतलब बहुत बड़ी-बड़ी कहानियों को लिखते हैं, उन्हें उपन्यासकार कहते हैं, और उन बड़ी-बड़ी कहानियों को उपन्यास कहा जाता है। तो जो उपन्यास लिखता है उसको क्या बोलते हैं? उपन्यासकार कहते हैं। तो R C Hutchinson a British novelist exhibits, इसको क्या पढ़ते हैं? एक्स हैबिट्स, मतलब अर्थ होता है जन्मजात प्रवृत्ति। प्रवृत्ति मतलब आदत, जन्मजात प्रवृत्ति। एन एक्सेप्शनल, एन एक्सेप्शनल जिसका अर्थ होता है विशेष, फ्लेयर जन्मजात प्रवृत्ति, मतलब फ्लेयर मतलब भी जन्मजात प्रवृत्ति होता है। For touching the sensitive issue of the contemporary society, मतलब ये जो भी कहानियाँ लिखते हैं तो इनकी एक जन्मजात प्रवृत्ति है। जन्मजात प्रवृत्ति का अर्थ हुआ कि इनका मतलब बचपन का एक आदत है कि विशेष रूप से एक्सेप्शनल, एक्सेप्शनल का अर्थ क्या होता है जी? विशेष रूप से फ्लेयर मतलब एक आदत बन चुकी है फॉर टचिंग। टचिंग का अर्थ हुआ मार्मिक, और मार्मिक का अर्थ होता है मतलब कि ऐसी बातें जिनमें दर्द हो। क्या हो जी? दर्द हो, ममता हो। तो वो उनका बचपन का एक आदत था कि वो जो भी कहानी लिखते थे उसमें दर्द होता था, समाज के ऊपर लिखते थे और वे समाज के दुख दर्द को अपने कलम से, अपनी लेखनी से इस समाज के आगे प्रस्तुत करते थे। उन बातों को जो समाज में एक दर्द थी, लोगों के बीच में एक संवेदनशीलता थी। The sensitive, the sensitive issue, इसको इशू पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं? इशूज, जिसको हिंदी में मुद्दा कहते हैं। Of the contemporary, of the contemporary समकालिक का अर्थ होता है उसी समय, सोसाइटी मतलब उस समय के समाज में जो दुख था, जो टचिंग बातें थी, जो मुद्दा थे, जो इशू थे, उन बातों का ज़्यादा जिक्र लेखक R.C. Hutchinson अपनी लेखनी में करते थे कि आज समाज में क्या दिक्कत है, समाज में कौन-कौन सी बुराइयां हैं, कौन से टचिंग बात है। टचिंग मतलब दिल को छू जाने वाला, मार्मिक जिस पर मतलब दया आ जाए तो उसको मार्मिक बोलते हैं। और सेंसिटिव मतलब होता है संवेदनशील, इशू मतलब मुद्दा, और कंटेम्प्रोरी मतलब होता है समकालिक, सोसाइटी मतलब सामाजिक। इसमें हम वर्ड मीनिंग भी लिख दिए हैं, जहाँ भी वर्ड थोड़ा सा टफ हुआ है तो उसके बगल में हम क्या किए हैं जी, इसका वर्ड मीनिंग भी बता दिए हैं ताकि आप लोग इसको उतार सको और घर से इसे याद करके आ सको, ठीक है ना। तो लास्ट में क्या करेंगे आप लोग, हम फिर से चलाएंगे तो उसमें से आप लोग वर्ड मीनिंग लिखेंगे और घर से याद करके आएंगे और क्लास में सुनाएंगे, ठीक है। आगे देखिए, with all its contradictions, with all its contradictions, contradictions जिसको हिंदी में कहते हैं विरोधाभास, विरोधाभास मतलब इन सब विरोधों के बाद भी, एंड पैराडॉक्सेस और विरोध करने के बाद भी, in the pace for living R C Hutchinson captures the agony, इन सब विरोध करने के बाद भी जो ये चैप्टर है the pace for living यानी जीवन की रफ्तार, उसमें R.C. Hutchinson ने दर्द, एगोनी मतलब दर्द, मॉडर्न आधुनिक, यानी आज के ज़माने के मनुष्य के दर्द को इस चैप्टर में दिखाया है कि आज जो लोग हैं हर कोई तेज़ी में भागना चाहता है, हर आदमी एक दूसरे से आगे निकलना चाहता है। ये भी एक प्रकार का दर्द है उन लोगों के लिए जो लोग तेज़ी को पसंद नहीं करते हैं, जो लोग इस तेज़ दुनिया को कैप्चर नहीं कर पाते हैं, उन लोगों के लिए इस दुनिया में बड़ा ही तकलीफ़ है। जैसे कि मान लीजिए एक व्यक्ति है जो कोई भी काम बड़ा ही आराम आराम से करता है और उसके सामने आप कोई काम तेज़ी से करना शुरू कर दें तो वो सारी बातों को समझ नहीं पाता है। जैसे कि मान लीजिए आपके घर में आपके पिता हैं जो प्रतिदिन पाँच सौ रुपया कमाते हैं, वो उसी में सब चीज़ धीरे धीरे मैनेज करना चाहते हैं और क्या है कि आपकी जो माँ है वो खर्चा करती है डेली चार सौ पाँच सौ रुपया। अब इससे पिता को क्या होती है, परेशानी होती है, क्योंकि माँ क्या है, फास्ट है, जबकि पिता क्या है, स्लो है। वो चाहते हैं कोई भी काम आराम से हो, उसमें ज़्यादा खर्च ना लगे, लेकिन माँ ऐसा नहीं सोचती है। तो वहाँ पर वो व्यक्ति क्या हो जाता है, परेशान हो जाता है, वो दिक्कत में आ जाता है। He brings out how the fast moment, वो इस चैप्टर में ये दिखाते हैं, ये लाते हैं कि इस फास्ट मोमेंट, फास्ट मतलब तेज आंदोलन, इस तेज समय में आउट ऑफ how मनुष्य कैसे, of men things and objects, मनुष्य वस्तु और ये जो मतलब वस्तुएं हैं, इन सबको जो मनुष्य है कैसे कंट्रोल कर पाएगा। मतलब एक इस फास्ट युग में देख ही रहे हैं, फोर जी का ज़माना है, हर काम तेज हो गया है। इस तेज़ी के चक्कर में हम क्या हो गए हैं, बहुत सारी चीज़ को छोड़ रहे हैं। जैसे पहले का टाइम था कि लोग गीत सुनते थे तो आराम आराम से गीत सुनते थे, कोई भी गीत बेचैनी वाला नहीं होता था। लेकिन आज आप लोग देख लीजिए, हर जगह डीजे का बोलबाला है। अगर आज के ज़माने में कोई तबला बांध दे तो लोग उसका शिकायत कर देंगे, खुद आप ही लोग उसको देखेंगे नहीं, ना पसंद करेंगे। ये क्या है? ये एक तेज़ी है। हर कोई चाहता है कि मैं तेज़ी से झूमूं, नाचूं, गाऊं। कोई आदमी नहीं चाहता है कोई भी काम थोड़ा स्लो मौसम में हो।
हार्ट्स, उसके मतलब दर्द होता है दिल में, द नॉर्मल राइदम, लेकिन साधारण लय जो होता है वो क्या करता है, हमें खींचता है। अगर आप लोग पहले के ज़माने के गीत को ध्यान से सुनो तो उसमें एक रस है, उसमें एक रिदम है, लय है, जो बहुत ही आपको अच्छा लगेगा, लेकिन फिर भी हम लोग उसे ध्यान से नहीं सुनते हैं। इसी पॉइंट पे चैप्टर में, इस चैप्टर में जो राइटर है R.C. Hutchinson बार बार फोकस करते हैं। एंड एग्जर्ट्स अनड्यू, और वे इस अनुचित प्रेशर ऑन मैन, इससे क्या होता है कि मनुष्य पर, औरतों पर और बच्चों पर, मेन, वोमेन एंड चिल्ड्रन, इन सब पर क्या होता है कि बुरा असर पड़ता है। किससे? इस तेजी के जीवन से। तो मतलब इस चैप्टर में जो R.C. Hutchinson जी है वो यही कहना चाहते हैं कि ज़िंदगी में विकास ज़रूरी है, डेवलपमेंट ज़रूरी है, बट उस चीज़ को अगर हम आराम से सोच समझ कर करें तो और बेटर होगा। अब इतना किताब में दिया है, हम अपने से थोड़ा एक्स्ट्रा दे दिए हैं क्या इनका जन्म और मृत्यु, कि he was born, he was born, born मतलब होता है कि जन्म होना, ऑन 23 जनवरी 97, मतलब उनका जन्म 23 जनवरी 1907 ईस्वी को हुआ था। एंड डेड और मृत्यु ऑन 3 जुलाई 1975, यानी इनका मृत्यु 3 जुलाई 1975 ईस्वी को हो गया। और इनका जन्म कब हुआ था जी? 23 जनवरी 1907 ईस्वी को। तो ये नोट करने वाला पॉइंट है, ये है आप लोग देख चुके। तो चलिए सबसे पहले क्या कीजिए आप कि पाठ का नाम नोट कीजिए और राइटर का नाम नोट कीजिए। उसके बाद से इसका वर्ड मीनिंग बोलेंगे तो आपको वर्ड मीनिंग लिखते चलना है, प्रतिदिन उसको याद करना है, क्लास में सुनाना है, क्योंकि वर्ड मीनिंग जितना अधिक आप लोग तैयार कीजिएगा ना तो आप लोगों का जो पढ़ने का तरीका है वो काफ़ी मजबूत हो जाएगा, आप काफ़ी अच्छा डेवलप करोगे, ठीक है ना। तो चलिए वर्ड मीनिंग भी लिख लीजिए। ये है कौन है जी, बोलिए कौन है ये? हाँ, तो चलिए वर्ड मीनिंग शुरू कीजिए लिखना।
इस लाइन को पूरा पूरा लिखें, ठीक है ना, ये किताब में नहीं है, इसको पूरा पूरा लिख लीजिए। तो कल हम कहानी को शुरू करेंगे। आज के लिए इतना ही। इसका हिंदी लिख कर लाइएगा, मीनिंग याद करना है, पूरा हिंदी लिख कर लाना है घर से, तो आप लोगों की ये होमवर्क में आज के लिए रहेगा, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही।